जिसका एक कैपेसिटी 10 माइक्रोफैराड, 10 माइक्रोफैराड वाले को बेटा 100 माइक्रोकूलम तक चार्ज किया हुआ है और 20 माइक्रोफैराड भी 100 माइक्रोफैराड तक चार्ज किया हुआ है। ठीक है बेटा, तो इस कंडीशन में जो भी हमारा चार्ज है बेटा वो सिर्फ आमने सामने के सरफेस पे है बेटा, है ना। तो इस तरह से जब तक तुम स्विच क्लोज नहीं करोगे, जब तक तुम स्विच क्लोज नहीं करोगे बेटा, तब तक चार्ज यहाँ पे बटेगा नहीं, है ना बेटा। जब तक कि सर्किट कंप्लीट ना हो तब तक यहाँ चार्ज फ्लो नहीं होगा बच्चा। ठीक है, तो अब चलो हमने स्विच क्लोज कर दिया बच्चा। अब अगर मैंने स्विच क्लोज कर दिया तो स्विच क्लोज करने से, स्विच क्लोज करने से चार्ज फ्लो कर गया। सब लोग ध्यान दो बच्चा। अब मान लो ये था हमारा 10 माइक्रोफैराड, ये था बेटा 20 माइक्रोफैराड, है ना। ठीक है, गौर करो, मान लिया बच्चा, मान लिया मैंने कि चार्ज यहां से क्यू फ्लो किया, है ना बेटा। हालांकि तुम उल्टा ही मान सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है ना, उल्टा मान लोगे तब भी अपने आप आ जाएगा आंसर। लेकिन मैंने ऐसा क्यों माना वो देखो बेटा, ये अगर 10 माइक्रोफैराड है बेटा, ये 100 माइक्रोकूलम कैपेसिटेंस है, इसका मतलब 10 वोल्ट का पोटेंशियल डिफरेंस है बेटा, जबकि इसका पोटेंशियल डिफरेंस सिर्फ 5 वोल्ट का है, है ना। और चार्ज हमेशा हाई वोल्टेज से लो वोल्टेज फ्लो करता है, तो यहां से फ्लो करेगा इसके अंदर। ठीक है बेटा, तो अब देखो इसका ये था बेटा पॉजिटिव प्लेट, ये है नेगेटिव प्लेट, ये हमारा है 100 माइक्रोकूलम, है ना बेटा। तो पॉजिटिव वाले से चार्ज निकल गया, पॉजिटिव वाले से चार्ज निकल गया बेटा, तो ये हो जाएगा 100 माइनस क्यू। ठीक है बेटा, अब देखो यही चार्ज लैंड किया इस वाले पॉजिटिव पे, तो इसका चार्ज हो जाएगा बेटा 200 प्लस क्यू, 200 प्लस क्यू, है ना बेटा। तो यहां से चार्ज ऐसे आएगा और इसमें चार्ज ऐसे फ्लो करेगा। बात समझ में आ गई? ठीक है बच्चा, अब तुम किरचॉफ्स लॉ के तहत इस लूप में घूम जाओ। ठीक है, तो यहां से आगे बढ़ोगे बेटा, तुमने टच किया positive plate, positive plate touch किया तो क्या लिखते हो बेटा, माइनस लिखोगे, कितना, कैपेसिटर का potential difference Q by C, तो क्यू हो गया बेटा कितना देखो 200 plus Q, 200 plus Q divide by हो गया बेटा ये 20। ठीक है, that is equal to, sorry, फिर यहां से आगे बढ़ो, यहां टच किया नेगेटिव प्लेट तो ये हो जाएगा प्लस कितना, Hundred minus Q by ten is equal to zero. ठीक है बेटा, पूरे किरचॉफ लॉ में वही साइन कन्वेंशन इस्तेमाल करना है जो साइन कन्वेंशन तुम बैटरी के लिए इस्तेमाल करते हो, सेल के लिए इस्तेमाल करते हो। ठीक है बच्चा, इस लूप में अगर घूमो तो हमारा क्यू निकल जाएगा। क्या हो जाएगा देखो बच्चा, ये हो जाएगा 200 plus Q is equal to, ये हो जाएगा बेटा 200, ये हो जाएगा 200 है ना बच्चा, और माइनस थ्री क्यू है ना बेटा। कुछ गड़बड़ हो गया क्या देखो तो, 100 माइनस क्यू और 200 प्लस क्यू। ठीक है बच्चा, तो ये हमारा कितना हो जाएगा बेटा, देखो ये हो जाएगा 200 plus Q by 20 equal to 100 minus Q by 10। ठीक है बच्चा, तो इक्वल टू ये जीरो कट गया बेटा, तो कितना आ गया, ये हो जाएगा बेटा 200 प्लस क्यू बाई 20, ये हो गया बेटा 5 वोल्ट, ये हो गया हमारा 10 वोल्ट। हाई वोल्ट से चार्ज आया बेटा लो वोल्ट वाले में, तो यहाँ जो चार्ज था बेटा 100, उसमें से क्यू घट गया, तो ये हो गया बेटा 100 प्लस क्यू। ठीक है ना, 100 माइनस क्यू, यहाँ पे आया तो हो गया बेटा 200 प्लस क्यू। यहाँ से लूप आए, टच किया पॉजिटिव प्लेट, लिखेंगे minus, potential difference Q by C, तो 200 प्लस क्यू डिवाइड बाई 20। ठीक है, अब यहाँ आओ, यहाँ चले, टच किया नेगेटिव, लिखा प्लस 100 माइनस क्यू डिवाइड बाई 10। ठीक है बेटा, इसको उधर ले गया तो कितना हो गया 200 प्लस क्यू बाई 20, और ये हमारा बेटा 100 माइनस क्यू बाई 10, जीरो कट गया बेटा, तो ये हो गया 200 प्लस क्यू इक्वल टू, ये हो गया बेटा 200 माइनस टू क्यू। ठीक है, ठीक है बेटा। अच्छा ये 100 था ना, सॉरी अभी क्या बड़ा आ रहा है बेटा, ये 100 था ना हमारा। ठीक है, ये हो गया हमारा बेटा 100 plus Q is equal to two Q by three, तो कितना आ गया बेटा Q इक्वल टू 100 बाई 3 माइक्रोकूलम। ठीक है बच्चा, क्यू निकल गया हमारा 100 बाई 3 माइक्रोकूलम। ठीक है बेटा, तो अब इन दोनों पे चार्ज निकल जाएगा, अब इन दोनों पे चार्ज निकल जाएगा बच्चा फाइनली, है ना। अब क्या कर देंगे, हमें क्या चाहिए था बेटा, एनर्जी कितना लॉस हुआ। ठीक है, तुम इसका स्क्रीनशॉट ले लो, तुम इसका बेटा स्क्रीनशॉट ले लो।
अब आगे देखो बच्चा, तो देखो बेटा, अगर सिस्टम में पहले की एनर्जी कही जाए, सिस्टम में पहले की एनर्जी कहा जाए तो पहले कितना energy, Q square by two C, क्योंकि चार्ज दिया हुआ था ना बच्चा, तो क्या हो जाएगा hundred, hundred into ten power minus six Q square by two into twenty ten power minus six. कौन सा फॉर्मूला है ये? यह है Q square by two C. फिर प्लस इसका बेटा कितना एनर्जी, पहले इस पे भी चार्ज कितना था बेटा, हंड्रेड था, तो क्या हो जाएगा बेटा hundred into ten power minus six का square divide by two into C. ठीक है बच्चा, ठीक है। अब निकाल लोगे बेटा you final. You final क्या, तो इसमें कितना चार्ज, हंड्रेड प्लस क्यू, तो कितना बेटा hundred plus hundred by three into ten to the power minus six का स्क्वायर बाई टू सी। ठीक है बेटा, फिर प्लस इसमें कितना एनर्जी देखो, इसमें हमारा एनर्जी तो hundred minus hundred by three into ten power minus six का square divide by two into C. ये बेटा ये कितना हो गया, ten into ten power minus six. ठीक बेटा, ये पहले की एनर्जी, ये बाद की एनर्जी, तो एनर्जी लॉस कितना हुआ, तो एनर्जी लॉस हो गया बेटा U initial minus U final. ठीक है बच्चा, लिख ले इसको, नोट कर ले बच्चा। नहीं बेटा ये पहला ही क्वेश्चन था। बोलो फारूक, कुछ बोलना है बेटा? कोई आवाज नहीं आ रही।
देखो बच्चों अगला सवाल, अगला हमारा सवाल है, ये कैपेसिटर प्लस माइनस, ये है बेटा क्यू चार्ज, ठीक है, इस पे क्यू चार्ज और capacitance C, ठीक है। अब अगला देखो, ये है, ये भी ऐसा प्लस माइनस, ये हमारा बेटा capacitance C और इस पे चार्ज थ्री क्यू, इस पे चार्ज क्यू, capacitance C, इस पे चार्ज थ्री क्यू और इसका भी capacitance C, ठीक है। सवाल क्या है देख बच्चा, सवाल ये है, if connected in reverse polarity, देख बेटा अगर मैं इन दोनों को आपस में जोड़ दूँ लेकिन पोलरिटी को उल्टा रखूँ, है ना, तो सवाल है फाइंड, फाइंड एनर्जी लॉस्ट, ठीक है बच्चा, तो कितनी एनर्जी लॉस होगा, ठीक है। देख बच्चा, तो अगर इसके सॉल्यूशन में आओ, है ना, तो कहता है बेटा उल्टा जोड़ना है, उल्टा जोड़ना है मतलब रिवर्स पोलरिटी का मतलब उल्टा जोड़ना है, मतलब प्लस को जोड़ना है बेटा माइनस से और माइनस को जोड़ना है बेटा प्लस से। तो देखो अगर मेरे पास ये कैपेसिटर और ये कैपेसिटर, अभी सोचो तुमने कि स्विच तुम्हारा ऑफ है, स्विच तुम्हारा ऑफ है बेटा, तो अभी चार्ज फ्लो नहीं किया है, तो कहोगे इसका प्लस इसका माइनस, इसका प्लस इसका माइनस, और यहाँ जोड़ना है बेटा इसके प्लस वाले को इसके माइनस से और इसके माइनस वाले को इससे प्लस वाले को, तो ये थ्री क्यू सी और ये क्यू और ये सी, ठीक है बच्चा। अब सोचो, अब सोचो बेटा कि इसमें से, इसमें से मान लो क्यू चार्ज निकल के इसमें गया, जब स्विच तुमने क्लोज किया बेटा तो मान लो कि इसमें चार्ज आया बेटा एक्स, तो इसमें से अगर एक्स चार्ज आया तो इसके पॉजिटिव प्लेट में से एक्स निकल गया, इसके पॉजिटिव में से एक्स निकल गया, है ना। तो निकलने के बाद अब इस पे चार्ज कैसा होगा देखना बेटा, ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज है चार्ज का डिस्ट्रीब्यूशन, अच्छे से समझ लो, ठीक है बच्चा। तो देखो ये था बेटा पॉजिटिव प्लेट, ये था नेगेटिव प्लेट। पॉजिटिव वाले में से अगर x निकल जाए तो चार्ज घट जाएगा बच्चा, तो ये हो जाएगा चार्ज थ्री क्यू माइनस x, है ना बेटा। और capacitance इसका अभी भी सी है, है ना। अब इसमें देखना, ये पॉजिटिव चार्ज जाके गिरा है बेटा नेगेटिव प्लेट में, है ना। सोचो, माइनस बीस माइनस बीस प्लस दो, तो माइनस बीस प्लस दो ये हो गया बेटा माइनस अठारह हो गया ना। इसका मतलब चार्ज का मैग्नीट्यूड जो पहले बीस था वो घट गया, है ना बच्चा। तो देखो नेगेटिव वाला प्लेट पे जब चार्ज लैंड करेगा, है ना बच्चा, तो चार्ज हमेशा क्या होगा, घट जाएगा। फिर सुनो, पॉजिटिव प्लेट से चार्ज निकल जाए, चार्ज लॉस, पॉजिटिव प्लेट पे चार्ज गेन करे तो चार्ज गेन, नेगेटिव प्लेट से पॉजिटिव चार्ज बाहर निकल जाए तो चार्ज गेन, नेगेटिव प्लेट से अगर चार्ज निकल जाए तो चार्ज गेन है बेटा, चार्ज बढ़ जाएगा, है ना। और नेगेटिव प्लेट पे चार्ज लैंड करेगा तो चार्ज घट जाएगा। समझ में आया बच्चा? क्योंकि फ्लो हमेशा हम लोग कन्वेंशनली पॉजिटिव को ही मानते हैं, ठीक है बच्चा। अब देखो, तो इसका चार्ज हो जाएगा बेटा, ये हो जाएगा प्लस माइनस और ये हो जाएगा बेटा क्यू माइनस एक्स, समझे? अगर इसको लिखते हो प्लस माइनस, इसका मतलब क्यू माइनस एक्स, और उल्टा कर लिए तो एक्स माइनस क्यू, ठीक है। अब सॉल्व करो इसको, और तुम खुद सॉल्व करो। आदित्य बोलो।
सर ये आज का दूसरा क्वेश्चन है ना सर?
हाँ सेकंड क्वेश्चन है बच्चा।
Thank you sir.
Okay Kaushal.
Sir जो आपने कल वो बताया था कि जो सेल की एनर्जी, कैपेसिटर की एनर्जी होती है,
हाँ बेटा,
W external plus W cell equals to delta U plus H.
Energy equation of cell,
Yes sir.
जैसे तुम मैकेनिक्स में यूज करते हो ना work energy theorem,
Yes sir.
वैसे उसको भी समझो।
सर पर जैसे वो एक्सटर्नल वर्क तो सेल ही करेगा ना उस पर।
एक्सटर्नल फोर्स में कोई एक्सटर्नल फोर्स लग रहा हो तब तो, जैसे कोई प्लेट को खींच के दूर कर दे, कोई प्लेट को धकेल के पास कर दे, तो एक्सटर्नल फोर्स ना। अभी के सवाल में एक्सटर्नल फोर्स नहीं है कोई, है ना, आगे के सवालों में आएगा।
ओके सर। सर और जैसे कैपेसिटर होता है वो उसके अंदर करंट की डायरेक्शन हम रेजिस्टर जैसे मानते हैं क्या?
रजिस्टर जैसा ही मानोगे, हाँ, लेकिन ये नहीं मानना कि एक प्लेट से दूसरे प्लेट के बीच में तो गैप नहीं है बच्चा,
यस सर.
बीच में तो कोई मीडियम है नहीं, तो उसमें से चार्ज फ्लो नहीं हो सकता, है ना।
यस सर.
वहाँ जो चार्ज होता है बेटा वो इंडक्शन से होता है चार्जिंग।
Okay sir.
Capacitor पे चार्ज, चार्ज दोनों प्लेट के बीच में फ्लो नहीं करता, इंडक्शन होता है।
Yes sir.
हम्म। ओम तिवारी,
यस सर सर पहला क्वेश्चन मतलब थोड़ा लेट ज्वाइनिंग था तो नहीं समझ में आया सर।
कोई बात नहीं, ये वाला क्वेश्चन ट्राई करो, ये समझ जाओगे फिर। दोनों क्वेश्चन एक जैसा ही था। आशीष दुबे
हेलो
बोलो,
सर इससे पहले वाला क्वेश्चन फॉर्मूले से नहीं कर सकते थे?
कौन सा फॉर्मूला बेटा?
Sir half into C one C two divide by C one plus C two into V one minus
हाँ उससे भी कर सकते थे। बस उसी फार्मूले में दोनों क्वेश्चन मैंने दिया एक जैसा, ये बताने के लिए कि उस फार्मूले को अगर इस्तेमाल करना हो तो कैसे करना है, बताएँगे वो। ठीक है?
ओके.
ओके। रिसु,
हाँ हेलो सर।
बोलो बच्चा।
सर अगर एक कैपेसिटर है हमारे पास और उसका एक का चार्ज सीवी है और दूस, मतलब एक पॉइंट का और दूसरे पॉइंट का माइनस सीवी है और वो अगर बैटरी से कनेक्ट कर देंगे तो सर उसमें फिर चार्ज फ्लो क्या होगा और हीट मतलब
हाँ। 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 देखो, अगर मान लो बैटरी का पोटेंशियल we है, मान लो,
हाँ।
और कैपेसिटर का ही वी है पहले से तो चार्ज फ्लो नहीं करेगा बच्चा।
ठीक है।
अगर बैटरी का बड़ा होगा पोटेंशियल तो फ्लो करेगा।
हम्म, अच्छा और we by two अगर ले ले तो? बैटरी का।
अगर दोनों का पोटेंशियल सेम नहीं होगा बच्चा तो चार्ज फ्लो करेगा। ठीक है?
अच्छा और और वो कैपेसिटर का वी रखे और बैटरी का we by two कर लेंगे।
तो भी फ्लो करेगा। कैपेसिटर से बैटरी हो जाएगा चार्ज।
अच्छा।
ठीक है?
यस। हाँ तो फिर
बोलो।
डेल्टा यू प्लस एच से निकलेगा क्या?
हाँ उससे भी निकालेंगे, उससे ही निकालेंगे।
अच्छा यस सर हो गया।
देवेश जैन।
सर अपन को ये दिया रहता है क्वेश्चन में कौन सी प्लेट पे कौन सा साइन आएगा?
हाँ ये ज़रूरी है।
दिया रहेगा क्वेश्चन में?
हाँ बेटा, बिल्कुल।
Okay sir, thank you.
देखो बच्चा, आगे करूँ मैं अब। देखो बेटा, इस फिर से लूप में घूम जाओ, फिर से लूप में घूम जाओ, इधर से आओ, टच किया नेगेटिव प्लेट तो लिखेंगे बेटा पॉजिटिव, कितना लिखेंगे? Three Q minus X by C. फिर इधर आए, टच किया नेगेटिव प्लेट तो लिखेंगे बेटा फिर प्लस, कितना लिखेंगे? Q minus X by C equal to zero. ठीक है बच्चा, अब देखो यहाँ से ये हो गया three Q minus X equal to X minus Q. ठीक है बच्चा, इसका मतलब हो गया x equal to Q, बोलो बच्चा, x equal to two Q हो गया, सॉरी x इक्वल टू हो गया बच्चा मेरा कितना, टू क्यू हो गया है ना। तो एनर्जी लॉस्ट कैसे हुआ देखो।
तो देख बेटा, पहले एनर्जी कितनी थी, तो कहेगा you energy, इस पे क्यू, इस पे थ्री क्यू, इसका मतलब बच्चा Q V square by two C plus इसके लिए बेटा, इसके लिए three Q V square by two C, ये हो गया नाइन प्लस वन, ये हो गया बेटा five Q V square by C. बोलो नाइन प्लस वन ना बच्चा। अब चलो बेटा you final, you final में देखो बेटा ये थ्री क्यू माइनस एक्स और एक्स है बेटा टू क्यू, इसका मतलब three Q minus two Q का square by two C plus इसका देख बच्चा क्यू माइनस एक्स, तो Q minus Q minus two Q का square divide by two C कितना हो जाएगा बेटा देख दो, यहां से हो गया वन और यहां से हो गया वन, इसका मतलब हो गया बेटा ये क्यू स्क्वायर बाई सी, इसका मतलब एनर्जी लॉस्ट कितना हो गया U initial minus U final, इसका मतलब बेटा four Q square by C. ठीक है, देखो बच्चा ए वाले पॉइंट को जोड़ दिया सी वाले पॉइंट से एंड बी वाला पॉइंट को जोड़ दिया बेटा डी वाला पॉइंट से, है ना। सवाल है फाइंड चार्ज फ्लोन। ठीक है बेटा, चार्ज कितना फ्लो किया बनाओ।
अनमोल बोलो बेटा।
हेलो।
बोलो बच्चा।
सर जो पंखे में वो कंडेंसर रहता है वही कैपेसिटर होता है क्या?
हाँ कंडेंसर और कैपेसिटर एक ही चीज है बेटा।
वो सिलेंड्रिकल होता है।
हाँ वो सिलिंड्रिकल कैपेसिटर है वो।
Okay sir, thank you.
अगर ब्लर्ड हो गया बेटा तो नेटवर्क कनेक्शन तुम्हारा गड़बड़ है बेटा, मेरा सही डिस्प्ले हो रहा है बिल्कुल। मैं दोनों इस्तेमाल कर रहा हूँ, मोबाइल भी और कंप्यूटर भी। जो मेरे पास दिखता है वही तुम्हारे पास भी दिखता है, सेम टू सेम। मेरा नेटवर्क बहुत सही है, तो अपना नेटवर्क चेक कर बच्चा। रोशन बोलो, संकेत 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 बोलो।
सर पिछले क्वेश्चन में वो Q minus x कैसे हो गया सर?
लिखा, अभी भी लिखा है देखो, जब x यहाँ से गया बच्चा तो कौन से प्लेट पे आया?
हाँ। नेगेटिव।
तो बताओ नेगेटिव चार्ज और पॉजिटिव चार्ज मिलेगा तो चार्ज की वैल्यू घटेगी या बढ़ेगी?
घटेगी। हाँ।
ठीक है ना।
हाँ सर। और सर कैपेसिटर का यूज क्या होता है सर?
कैपेसिटर का यूज क्या है?
हाँ।
कैपेसिटर का यूज है समझो इलेक्ट्रिकल एनर्जी स्टोर करने का काम करता है बेटा ये।
मतलब डेली लाइफ में आप मतलब कैसे इसे?
जैसे पंखे में इस्तेमाल होता है, एसी में इस्तेमाल होता है, ज्यादातर इलेक्ट्रिकल डिवाइसेज में कंडेंसर होता है बेटा इस्तेमाल।
ठीक है sir, thank you sir.
Okay बच्चा। बाकी स्टूडेंट्स का कैमरा बंद करा दो, नेटवर्क प्रॉब्लम आ रही है। अरे बच्चा तुम्हारे पास क्या डिस्प्ले हो रहा है ये सिर्फ तुम्हारे नेटवर्क पे डिपेंड करता है, है ना, और किसी पे डिपेंड नहीं करता। रोशन
हेलो।
बोलो।
हेलो हाँ सर, कहें कि, कि अगर मान लीजिए वो प्लेट्स जो है उसके उससे चार्ज निकल रहा है या उसमें चार्ज गेन हो रहा है तो उसका capacitance घट बढ़ क्यों नहीं रहा सर? वो कांस्टेंट क्यों है capacitance उसका?
पहला क्लास मिस किया था क्या?
शेप पे डिपेंड करता है ना।
पहला क्लास में कहा था ना, सी बेटा होता है ना किसी भी कैपेसिटर का होता है कांस्टेंट, उसके शेप पे डिपेंड करता है, साइज पे डिपेंड करता है और मीडियम पे। डेल बोलो, डेल बोलो बेटा।
कोई आवाज नहीं आई डल की। देवेश जैन, ए इलेवन का आया minus two Q by three, Siddhika का आंसर आया क्यू बाई थ्री, करुणा का आंसर फोर क्यू। देखते हैं बेटा दादा बहू, दादा भाऊ का Q by four. Arjit Srivastava,
Sir capacitor, hello
हाँ बोलो।
सर, कैपेसिटर का काम वो एनर्जी स्टोर करना होता है सर, तो वो बैटरी की तरह भी काम कर सकता है ना?
बैटरी में पोटेंशियल डिफरेंस हमेशा होता है बेटा कांस्टेंट। कैपेसिटर में चार्ज बढ़ते जाएगा तो पोटेंशियल बढ़ता जाएगा, चार्ज घटता जाएगा तो पोटेंशियल घटता जाएगा।
ओके।
बहुत सारे बच्चों का क्यू बाई फोर आ रहा है। चलो देखो बच्चा, मैं करूं, देखो देखो बच्चा इसका सोल्यूशन, ये कैपेसिटर्स, चलो यही बना देता हूं, इसी में देख लो बच्चा। कहा था मैंने ए को जोड़ दिया बेटा सी से और बी को जोड़ दिया बेटा डी से, ठीक है। अब देखो बेटा चार्ज यहाँ फ्लो कर गया, चलो मान ले बच्चा चार्ज यहाँ से ऐसे फ्लो हो गया एक्स, तुम उल्टा भी मान सकते हो, है ना, अपने आप सॉल्व करके आ जाएगा बच्चा। तब देखो यहाँ से बेटा ऐसे फ्लो किया चार्ज एक्स, देखना ध्यान से, तो कहाँ से निकला, पॉजिटिव चार्ज से निकल गया चार्ज, तो इसका मतलब हो गया टू क्यू माइनस एक्स, ठीक है बच्चा। एक्स जाके पहुँचा प्लस वाले के पास, इस प्लस वाले के पास एक्स पहुँचा बेटा, तो ये हो गया क्यू प्लस एक्स, ठीक है। अब देखो बेटा यहाँ से क्यू आगे बढ़ा क्यू, क्योंकि जैसे करंट सर्किट में करंट घूमता है बेटा, इसमें चार्ज घूमता है, तो चार्ज यहाँ से बढ़ा आगे। अब नेगेटिव वाला प्लेट पे चार्ज लैंड किया बेटा तो चार्ज घट जाएगा, बोलो पॉजिटिव प्लेट पे चार्ज आया तो चार्ज बढ़ेगा, नेगेटिव पे आया तो चार्ज घट जाएगा, ठीक है बच्चा। और फिर देखो यहाँ से क्यू वापस मिल गया उसको, है ना बच्चा। अब इस लूप में घूम जाओ, अब इस लूप में घूमोगे बेटा तो यहाँ से आगे बढ़ोगे, टच किया positive plate, positive plate touch किया तो minus, minus of Q plus X divide by C. Minus of क्या लिख रहे हैं हम, माइनस ऑफ लिख रहे हैं बेटा potential difference, potential difference equal to Q by C. आगे बढ़ो यहाँ से, माइनस का हो गया बेटा फिर प्लस, ठीक है, कितना आया बेटा, तो कहेंगे Q minus X divide by two C.
Q minus X divide by two C. अब यहाँ से आगे बढ़ो, यहाँ टच किया बेटा नेगेटिव प्लेट, तो टू क्यू माइनस एक्स, तो ये हो गया प्लस क्या two Q minus X divide by two C, ठीक है, that is equal to zero. Kirchhoff's loop law, ठीक है बच्चा, सब में टू से मल्टीप्लाई कर दो, सारे टर्म में टू सी से मल्टीप्लाई करो, तो कितना हो गया minus two Q minus two X plus Q minus X plus two Q minus X equal to zero. तो हो गया बेटा minus two plus one plus two, तो ये हो गया बेटा हमारा कैंसिल, बचा हमारा ओनली क्यू। एक्स में देखो माइनस माइनस माइनस, तो हो गया minus four x equal to zero, so x equal to Q by four. जिन लोगों का आंसर आया है बेटा वो बिल्कुल सही है। बेटा मैं यूट्यूब चैनल पे लोड क्यों नहीं करता? क्योंकि मुझे पता नहीं कि वीडियो कहाँ से निकालते हैं। मुझे ये पता है कि रिकॉर्ड होकर चला जाता है क्लाउड पे, जैसे गूगल ड्राइव बेटा है वैसे ही ये चला जाता है जूम क्लाउड पे, लेकिन उसका एक्सेस मेरे पास नहीं है, या कहो मुझे निकालना नहीं आता। अगला सवाल, अनचार्ज्ड, इसमें कोई चार्ज नहीं है पहले से, capacitance सी एक सेल से जोड़ दिया, इसका ईएमएफ जाई, इसका ईएमएफ जाई है बच्चा, ठीक है। माइनस क्यू बाई फोर आया तुम्हारा बेटा, मतलब उल्टा आया है, डायरेक्शन उल्टा लिया होगा तुमने, कोई दिक्कत नहीं उससे। If switch is closed, पहला सवाल, find charge flown, number B find total work done by cell, number C find energy stored, energy stored in capacitor, number D find heat developed. बनाओ। मेरे चैनल बेटा ट्वेल्थ के लेक्चर लगभग नहीं के बराबर हैं।
बनाओ बच्चों सवाल बनाओ। शौर्य सेठिया, क्या इस बार एग्ज़ाम लेट होगा? काश मैं बेटा ज्योतिष और कुंडली देखना मुझे आता तो कोरोना का कुंडली देख के बताता कि कोरोना कब खत्म होगा। उसका date of birth, time of birth ही पता नहीं है, कुछ कर सके। पोलरिटी का क्या होता है कैपेसिटर का? पोलरिटी का मतलब बेटा प्लस माइनस। प्रेडिक्ट तो कर सकते हो। नहीं बेटा, ऐसा गंदा शौक नहीं है मेरे को। क्वेश्चन में क्या है? क्वेश्चन में जो भी बच्चा लिखा है, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, चार क्वेश्चन है। पोलरिटी का मतलब बताया तो बेटा, पोलरिटी का मतलब कैपेसिटर के प्लेट का प्लस माइनस चार्ज। कैपेसिटर में रेजिस्टेंस होता है क्या? हाँ हो सकता है बेटा, तो पढ़ाएँगे लेकिन बाद में। जब तक दोनों प्लेट के बीच में मीडियम नहीं है तो कोई मतलब नहीं। पोलरिटी गिवन नहीं है बेटा, क्योंकि कैपेसिटर में कोई चार्ज नहीं है। जब चार्ज होगा तब आएगा पोलरिटी। रेजिस्टेंस में कैपेसिटर नहीं होता, कैपेसिटर में होता है रेजिस्टेंस। बाप रे, कितना सारा क्वेश्चन लगता है तुम्हें पूछ पूछने भाई, शायद बंद ही करना पड़ेगा। पढ़ाई पे ध्यान दे। आरोही बोलो, आरोही नहीं बोलना है इसको। शौर्य बोलो भाई, शौर्य।
हेलो।
हाँ बोलो,
सर आपने वो एक लाइन बोली थी ना कि जब पॉजिटिव प्लेट पे चार्ज एंटर करेगा तो ऐड या सब्ट्रैक्ट होगा।
एक बार फिर से बोल दे बच्चा,
हाँ यस सर सर तो लिख लूँगा।
एक बार फिर बोल दे बेटा, सुन नहीं पाया मैं।
अच्छा सर आपने वो लाइन बोली थी ना जब एंटर करेगा चार्ज प्लेट पे तो ऐड होगा कि सब्ट्रैक्ट होगा पॉजिटिव पे या नेगेटिव पे?
हाँ हाँ हाँ, मैंने कहा था बेटा, पॉजिटिव प्लेट पे अगर पॉजिटिव चार्ज आए तो चार्ज बढ़ेगा,
हम्म।
पॉजिटिव प्लेट पे पॉजिटिव चार्ज आए तो चार्ज बढ़ेगा, ठीक है?
Yes sir.
Positive से अगर चार्ज निकल जाए तो चार्ज घटेगा, ठीक है? नेगेटिव वाले पे अगर पॉजिटिव चार्ज आए, नेगेटिव प्ले अगर पॉजिटिव चार्ज आए
Yes sir.
तो चार्ज घटेगा। सुना?
Yes sir.
Hello,
Yes sir, yes sir.
Hello,
Hello sir, आवाज आ रही है? हेलो
आवाज बंद हो गई बेटा तुम्हारी, बोलो फिर से।
सर, आ रही है आवाज? हेलो
अब मैं कैसे बात करूं तुमसे,
हेलो
आवाज ही बंद हो गई तुम्हारी। या मेरे स्पीकर के प्रॉब्लम आ गया क्या? एक मिनट रुको, एक मिनट रुको बच्चा, देखता हूँ स्पीकर में प्रॉब्लम है क्या। हाँ बोल बच्चा। सॉरी सॉरी,
हेलो हेलो sir, आवाज आ रही है?
हाँ अभी आ रही है, बोलो।
सर वो नेगेटिव वाला आप एक और बोल रहे थे, नेगेटिव प्लेट पे अगर चार्ज।
हाँ बेटा देखो, इस सबसे आसान तरीका ये है बेटा कि जब सेम नेचर का चार्ज मिलेगा तो चार्ज बढ़ेगा,
यस सर।
अपोजिट नेचर का चार्ज मिलेगा तो चार्ज घटेगा।
Yes okay thank you.
okay बच्चा, चलो देखो मैं करता हूं। तो देखो बेटा, इस कैपेसिटर पे पहले से कोई चार्ज नहीं है, इसलिए कोई पोलरिटी नहीं है बच्चा। जब चार्ज जाएगा तो आएगा पोलरिटी। तो स्विच मैंने क्लोज किया बेटा, तो मान लिया यहां से चार्ज क्यू आया। जब यहां से चार्ज क्यू आया तो ये हो गया हमारा प्लस, ये हो गया माइनस, और इस पे आ गया चार्ज क्यू, पहले से जीरो और चार्ज क्यू ऐड हुआ बच्चा, है ना। अब इस लूप में घूम जाओ, अब इस लूप में घूम जाओ बच्चा, तो क्या कहोगे, यहां से आया, टच किया तो माइनस क्यू बाई सी, इधर से आया तो प्लस जाई इक्वल टू जीरो, इसका मतलब बेटा क्यू इक्वल टू हो गया सी जाई। ठीक है बच्चा। अब पहला सवाल कंप्लीट, दूसरा सवाल आओ। दूसरा सवाल है बेटा find total work done by cell. Cell का वर्क डन बेटा, तो क्या कहा था, सेल के वर्क डन का फॉर्मूला जितना चार्ज हो उसके पास, है ना बेटा, जितना उसके पास चार्ज सप्लाई किया, तो सप्लाई कितना किया क्यू ना बेटा, और इसका ईएमएफ जाई, तो ये हो गया सी जाई स्क्वायर। सी देखो बच्चा, find energy stored in capacitor, तो कैपेसिटर में energy stored U final minus U initial, U final Q square by two C, initial zero था बच्चा, तो ये कितना हो गया हाफ सी जाई स्क्वायर। अब देखो डी में, डी में कहता है बेटा कितना हीट डेवलप, तो एनर्जी इक्वेशन यूज करो, W external plus W cell बराबर डेल्टा यू प्लस एच। ठीक है बेटा, एक्सटर्नल फोर्स कहीं लगा नहीं इसलिए जीरो, प्लस सेल का वर्क डन सी जाई स्क्वायर, ये half C xi square plus H, तो H equal to half C xi square. ठीक है बच्चा, क्या सीखा इससे कि जब भी कोई अनचार्ज कैपेसिटर को बच्चा चार्ज किया जाएगा तो हमेशा देखो बेटा आधी एनर्जी लॉस हो जाएगी और आधी एनर्जी स्टोर होगी, है ना बच्चा। कैपेसिटर को एनर्जी कौन दिया, सेल। सेल दिया एनर्जी बेटा 100 जूल, तो 50 जूल जाएगा कैपेसिटर के पास और 50 जूल हमेशा लॉस हो जाएगा। लेकिन कब, जब अनचार्ज कैपेसिटर चार्ज होगा तो। पहले से चार्ज है तो कुछ और भी हो सकता है।
समझा? कैपेसिटर जो पिछला वाला कैपेसिटर था, जो चार्ज हो चुका था, उसको वहाँ से निकाला और एक दूसरे सेल से जोड़ दिया, जिस सेल का ईएमएफ जाई बाई टू है, है ना? ठीक है, तो अब कितना हीट लॉस होगा? आदि, आदि लिखा है first Chinese product which is working for long time, corona virus. वाह क्या बढ़िया लिखा है बेटा। चाइनीज वाले बदनाम ज्यादा हैं, लेकिन भले ही हमारे दुश्मन क्यों ना हो, लेकिन चूँकि काम अच्छा किया है वो तारीफ तो करनी पड़ेगी। गवर्नमेंट ने कितना अच्छा काम किया उसका यार, कहाँ से कहाँ पहुँचा दिया इकोनॉमी को। नाइनटीन सिक्सटीज के आसपास इंडिया और चाइना की इकोनॉमी आसपास थी और हमारी इकोनॉमी से लगभग पचास गुना इकोनॉमी थी अमेरिका की, और सारे दुनिया में एक्सपोर्ट सिर्फ अमेरिका करता था। और आज कहो तो चाइना और अमेरिका बराबर हो गया एक्सपोर्ट करने में, मतलब इनकम दोनों की बराबर है अभी। मोहम्मद नदीम बोलो, मोहम्मद नदीम आंसर भेजो कमेंट में। आंसर नहीं बोल रहा, जीरो नहीं आएगा बेटा, ठीक करो। रियलमी, रियलमी विश्वेश राउत, अमन बार बार लिख रहा है, कुछ समझ नहीं आ रहा। ध्यान से देखना बेटा, सब समझ में आएगा। जो आज भी स्टार्ट किया हाँ बोलो बोलो।
सर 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 आवाज आ रही है?
हाँ आ रही है बेटा, बोल।
सर वो जो पिछला क्वेश्चन में सर आपने वो चार्ज जो बाहर निकाला सर बैटरी में से सर फिर वो कैपेसिटर पे आपने सर वो प्लस और माइनस कैसे डिसाइड किया?
हाँ। कैपेसिटर के जिस प्लेट पे चार्ज लैंड किया,
हाँ।
उस पे पहले ज़ीरो था, क्यू आ गया तो कितना हो गया?
हाँ प्लस क्यों हो गया?
प्लस क्यू हो गया। दूसरे प्लेट पे चार्ज ज़ीरो था बेटा, वहाँ से चार्ज क्यू निकल गया तो वो नेगेटिव हो गया।
अच्छा। हाँ हाँ। हाँ। अच्छा हाँ ठीक है sir. Thank you sir.
Okay बच्चा। शेखर, अनमोल राज, इंडिया में डेमोक्रेसी है, ये सबसे बड़ी गलती है। नहीं बच्चा, ऐसा मत सोचो। डेमोक्रेसी है तो हमारी आज़ादी है, हम लोग उसका गलत इस्तेमाल कर रहे हैं, ये गलती है। है ना? अच्छा तो हमेशा अच्छा ही होता है बेटा, हम गलत यूज़ करते हैं वो गलत होता है ना? क्यों कैलोरी करने के बाद कैसे इक्वेशन में प्लस माइनस डिसाइड करते हैं? लूप में घूमते हुए अगर पॉजिटिव प्लेट को टच किया, पॉजिटिव प्लेट टच किया तो माइनस, और टच किया नेगेटिव को तो किया प्लस। अमन बोलो,
सर इसके अंदर अपन प्लस माइनस ऐसे वो पोटेंशियल डिफरेंस ज़ीरो क्यों कर रहे हैं?
लूप में बोल रहे हो?
यस सर
ये पहला इक्वेशन में
नहीं यस सर
बेटा ये किरचॉफ लॉ था ना? किरचॉफ लॉ क्या कहता है कि जितने भी लूप में डिवाइस हो, सारे लूप में डिवाइसेस के पोटेंशियल डिफरेंस का सम ज़ीरो होता है ना?
यस सर
हाँ तो वैसे ही किया। आगे बढ़ा, पहले टच किया मैंने कैपेसिटर को, कैपेसिटर के पॉजिटिव प्लेट टच किया तो लिखा माइनस, फिर आगे बढ़ा, टच किया बैटरी के पोस्ट नेगेटिव प्लेट को तो लिखा प्लस, है ना?
okay sir thank you sir.
अच्छा हाँ सही बोलता हूँ मैं, सही बात। बहुत सारे बच्चों को बहुत सारा आंसर आया। सीट कब मिलेगी बेटा ये मैं नहीं बता सकता, है ना? मेरे पास इस सवाल का जवाब नहीं है। तुम्हारा सवाल बिल्कुल सही है, लेकिन जवाब मेरे पास नहीं है। देखो बच्चों, इस सवाल को मैं करता हूँ। बहुत सारे बच्चों को बहुत सारा आंसर आया, ज्यादातर का थ्री बाई फोर आ रहा है।
चलो देखते बच्चा, if capacitor in the previous question is removed, पहले वाले में से कैपेसिटर को रिमूव कर लिया, कैपेसिटर को बच्चा रिमूव कर लिया, तो अब क्या हो गया? ये हो गया प्लस, ये हो गया माइनस, चार्ज हो गया कितना बेटा? सी जाई, है ना बच्चा। अब इस वाले को, इसी कैपेसिटर को बच्चा, इसी कैपेसिटर को मैं लगा दिया एक सेल से, जिस सेल का ईएमएफ जाई बाई टू है, है ना बेटा। तो अब सोचो इस वाले का पोटेंशियल डिफरेंस कितना है बच्चा? तो कहोगे सी जाई बाई सी, तो जाई है बेटा पोटेंशियल डिफरेंस, ये है पोटेंशियल डिफरेंस जाई, और ये है बेटा जाई बाई टू। इसका मतलब क्या हुआ? उसका ज्यादा पोटेंशियल है, इसका कम पोटेंशियल है। चार्ज कहां से कहां फ्लो करता है? हमेशा हाई पोटेंशियल से लो पोटेंशियल, है ना बच्चा। तो हाई पोटेंशियल से लो पोटेंशियल में चार्ज फ्लो कर जाएगा, है ना। और कब तक फ्लो करेगा? तो कहोगे जब तक कि इन दोनों का पोटेंशियल डिफरेंस सेम ना हो जाए, है ना बच्चा। ठीक है, तो अब तक हम लोग कैसे बनाते आए कि मान लिया यहां से क्यू फ्लो कर गया या एक्स फ्लो कर गया, है ना बच्चा। तो इस पे चार्ज कितना हो गया? सी जाई माइनस एक्स, है ना बच्चा। और ये तो सेल है ना बेटा, सेल का तो पोटेंशियल डिफरेंस घटेगा बढ़ेगा नहीं, बोलो बेटा। ठीक है, और इस लूप में जाकर के तुम एक्स निकाल सकते हो, इस लूप में जाकर के एक्स निकाल सकते हो ना बेटा। ठीक है, तो वो जो बताया तुमको अब तक मैंने मेथड, है ना बच्चा, ठीक है, वो मेथड था मेरा किरचॉफ लॉ का मेथड था बेटा, है ना। हालांकि अगर एक आध कैपेसिटर को तुम बिना किरचॉफ लॉ के ही बना सकते हो, ठीक है। देखो कैसे, तो देखो बच्चा कैसे करेगा, आ गया मेरा रेड पेन। देखो बच्चा, कहोगे कि अगर देखा जाए बेटा तो पहले हमारा एक कैसा है, पहले है बेटा ये सी आई प्लस माइनस, अब ये हो गया बेटा कैपेसिटर क्या सेल के साथ, है ना बेटा। अभी मैंने कहा था चार्ज तब तक फ्लो करेगा जब तक कि दोनों का पोटेंशियल डिफरेंस सेम ना हो जाए, है ना बच्चा। तो दोनों का पोटेंशियल डिफरेंस सेम हो गया, इसका मतलब इस पे चार्ज कितना हो गया, तो इस पे चार्ज हो गया सी आई बाई टू। अगर दोनों का पोटेंशियल डिफरेंस सेम हो गया तो इसका पोटेंशियल डिफरेंस आई बाई टू, क्योंकि ये आई बाई टू था, है ना। तो अब देखो बेटा, पहले यहाँ प्लेट था, चार्ज था सी आई, अब यहाँ चार्ज है सी आई बाई टू, इसका मतलब कितना यहाँ से निकल गया, तो यहाँ से निकल गया सी आई बाई टू चार्ज, बोलो, है ना बेटा। तो ऐसे भी तुम कर सकते हो बिना लूप लिखे हुए इक्वेशन भी, है ना बच्चा। अब देखो तो कहोगे डेल्टा यू कितना हुआ, डेल्टा यू कितना हुआ? तो कहोगे U final minus U initial. पहले कितना था एनर्जी, पहले बाद में कितना एनर्जी है बेटा? तो कहोगे सी जाई बाई टू का square by two C minus पहले कितना था बेटा, सी जाई का स्क्वायर बाई टू सी। तो देख बच्चा ये हो गया one by eight, one by eight minus one by four, cut गया, एक मिनट। हाँ देखो बच्चा, तो one by eight minus one by two है ना बेटा, तो ये हो गया minus three by eight C xi square. ठीक है बेटा, अब देखो डब्ल्यू सेल, सेल का वर्क डन कितना हुआ? तो देखो बेटा सेल ने चार्ज उल्टा एब्जॉर्ब कर लिया ना, सेल चार्ज दिया नहीं, सेल चार्ज बेटा एब्जॉर्ब कर लिया, एब्जॉर्ब कर लिया तो वर्क डन नेगेटिव। ठीक है, कितना वर्क डन? तो C xi by two into xi, इसका मतलब C xi square by two. बोलो बच्चा ये क्या होता है? क्यू, क्यू क्या? जो बैटरी के टर्मिनल से चार्ज पास किया, तो बैटरी के टर्मिनल से कितना चार्ज पास किया, यही ना पास किया। अगर ये चार्ज रिलीज किया तो positive work done, charge absorb किया तो नेगेटिव वर्क डन। ठीक है बच्चा, अब एनर्जी का इक्वेशन लगाओ, W external plus W cell बराबर डेल्टा यू प्लस एच, है ना बच्चा। तो डब्ल्यू एक्सटर्नल तो जीरो है बच्चा, और ये हमारा था बेटा minus C xi square by two, और ये था थ्री बाई एट, है ना बेटा। तो वन बाई टू ये कितना हो गया, one by four by eight, तो four by eight minus three by eight, इसका मतलब H equal to C xi square by eight, ये आंसर आएगा बच्चा। ठीक है, C xi square by eight, ठीक, लिख लो। कुशाग्र नेमा,
यस सर, जो आपने वर्क डन बाय सेल लिखा है उसमें क्यू इंटू ईएमएफ होगा और ईएमएफ ई बाई टू है इस बार।
अच्छा सॉरी सॉरी, हाँ बिल्कुल सही कहा, मेरी गलती है ये।
याद रखोगे क्या?
बाई फोर हो जाएगा ना ये।
Yes sir.
हाँ तो ये हो जाएगा हमारा कितना बेटा, माइनस टू बाई एट। ये हो गया minus two by eight plus three by eight. अब ठीक है, C I square by eight.
Yes sir, और एक डाउट और था सर, अगर ये पूरा आइडियल सिस्टम है, आइडियल बैटरी भी आइडियल है, तो ये हीट लॉस होती कहाँ से है?
पूछो। कनेक्टिंग वायर्स में।
अच्छा चलो ठीक है।
सुन लो, सुन लो, पूरी बात सुन लो, आप पूछे हो तो।
Yes sir.
देखो बच्चा, जो कैपेसिटर हमारा होता है ना बेटा आइडियल, ये ऑलमोस्ट इंस्टेंटली होता है चार्ज।
हाँ। अच्छा।
इसका मतलब इतना चार्ज फ्लो होने में टाइम कितना लगा, बहुत कम।
बहुत कम। हम्म।
तो टाइम बहुत कम लगा बच्चा, इसका मतलब करंट बहुत ज्यादा है,
यस सर।
करंट बहुत ज्यादा है और इसमें रेजिस्टेंस टेंडिंग टू जीरो है, तो हीट हो जाएगा आई स्क्वायर आर,
हम्म। हाँ।
तो इन्फिनिटी का स्क्वायर इंटू जीरो
अच्छा हाँ, इनडिटर्मिनेट फॉर्म।
क्या होगा,
लिमिट।
इनडिटर्मिनेट।
हाँ, लिमिट से निकालना पड़ेगा।
इसका मतलब इस मैथमेटिक्स से वो नहीं निकाल सकते,
अच्छा हाँ।
जिस मैथमेटिक्स हम लोग निकाल रहे हैं अभी वो सही मैथमेटिक्स है। समझ गए?
ओके। Yes sir.
हम्म। Nadeem, U I minus U F क्यों नहीं किया? क्योंकि मैंने डेल्टा यू लिखा, डेल्टा यू का मतलब चेंज होता है बेटा। बोलो बोलो नदीम, आवाज नहीं आ रही बच्चा तुम्हारी, क्या करूं? डब्ल्यू सेल में माइनस क्यों लगाया? क्योंकि बैटरी चार्ज हो गया। बैटरी अगर चार्ज देगा तो पॉजिटिव वर्क।
पंद्रह मिनट बाद टाइम का रिजल्ट आ जाएगा।
ये आवाज कहाँ से आ रही है? अमन की आवाज आ रही है। तो डिस्कशन करेंगे क्या? हाँ बिल्कुल करेंगे, अभी करेंगे डिस्कशन। चलो सीट निकाला जाए। कोई बताओ मैंने क्या काम दिया था कल? आदि बोल तो। प्लेट्स के बीच में गैप है तो करंट कैसे करंट फ्लो होगा? करंट फ्लो नहीं होता है बेटा, आप बार तो बोल रहा हूँ। यहाँ इंडक्शन होता है बेटा, इंडक्शन। एक्सरसाइज टू का पार्ट वन पार्ट थ्री, ठीक है। एक्सरसाइज टू का part one part three test में कॉम्बिनेशन तक आ रहा है। हाँ मुझे पता है बेटा, मुझे बनाना है पेपर।
डब्ल्यू एक्सटर्नल कैसे, क्योंकि फोर्स कोई लगे तो रहा बेटा, कोई एक्सटर्नल फोर्स सिस्टम में नहीं है बच्चा, है ना। एक्सटर्नल फोर्स वाले क्वेश्चन कराऊँगा, अभी यूज नहीं इसका है। हाँ थ्योरी आज की हो गई बेटा, एक क्लास और लगेगा जहाँ तक सिलेबस है वहाँ तक में। एक्सरसाइज टू का पार्ट वन निकालो। एक्सरसाइज टू का पार्ट वन में कल कहाँ तक किए थे हम लोग? पंद्रह तक हो गया था। ओके ठीक है। एक्सरसाइज टू का पार्ट वन में पंद्रह तक हो गया था। ओके ठीक है, हाँ ठीक है, बोलो आगे बोलो। डाउट बोलो बेटा, पंद्रह तक हो गया था तो सोलह से बीस में कोई डाउट? ये चौदह नंबर क्यों लिख रहा है तुम जब पंद्रह हो गया है तो? चलो बताया था हूँ, देख लो। सत्रह अठारह उन्नीस बीस, चार क्वेश्चन पूछ लिया रे। चल देखते बच्चा, क्वेश्चन नंबर सत्रह, सत्रह है बेटा। In the previous question the reading of ammeter A one will be, क्या दिक्कत है बेटा? जब तुमको ए थ्री का बेटा दिया है रीडिंग, ए थ्री का पता है बेटा रीडिंग, तो ऊपर लगा दो I one are one और नीचे आई टू are to बराबर बेटा। इसका मतलब इधर वाला हो जाएगा I one plus I two. अठारह देखो बेटा, अठारह नंबर क्वेश्चन, अठारह में कहता है resistance of the rheostat shown in the figure is thirty ohm, neglecting the ammeter resistance, the ratio of minimum and maximum current through the ammeter क्या होगा? देखो तो बच्चा, ये हो गया हमारा 5.5 वोल्ट, ठीक है। यहाँ से आया वायर, ये दो आइडियल वायर, बीच में एक रेजिस्टेंस, ये रेजिस्टेंस, ये रेजिस्टेंस, और यहाँ से बेटा रेओस्टेट, और ये हमारा वेरिएबल रेजिस्टेंस। ये पूरा रेजिस्टेंस है बेटा 30 ओम, लेकिन इसको मैंने बोला आर, आर जो है वेरिएबल मानो। अब देखो बेटा ये 30 और ये 60, तो सवाल कहता है बेटा मैक्सिमम और मिनिमम रेजिस्टेंस का वैल्यू पूछा है बच्चा, ध्यान दे। अगर मैं इसका पोटेंशियल we मान लूँ बच्चा, तो इसका पोटेंशियल we होगा क्योंकि आइडियल वायर है बच्चा, और इसका पोटेंशियल we होगा क्योंकि ये भी हमारा आइडियल है बच्चा।
ठीक है बच्चा, तो देखो ये भी और ये भी हो गया बेटा, तो इसमें करंट नहीं जाएगा, इसमें करंट अगर नहीं जाएगा बच्चा, इसका मतलब ये दोनों हो गया पैरेलल, है ना बच्चा। तो ये दोनों अगर हो गया पैरेलल बेटा, तो आर इक्विवेलेंट क्या लिखोगे, 30 और 60 पैरेलल, तो 30 into sixty by thirty plus sixty plus ये आर रेजिस्टेंस, बोलो है कि नहीं बेटा। तो ये हो गया हमारा 20 प्लस आर. तो कहता है बेटा आर इक्विवेलेंट अगर निकल गया तो करंट हमारा क्या हो जाएगा, तो करंट हो जाएगा बेटा 5.5 डिवाइड बाई 20 प्लस आर। तो अगर तुम्हें कहा गया बेटा आई मैक्सिमम, तो देखो बेटा मैक्सिमम करंट के लिए रेजिस्टेंस मिनिमम कर दो। तो बेटा मिनिमम रेजिस्टेंस के लिए क्या कहोगे बेटा, मिनिमम रेजिस्टेंस के लिए इसकी वैल्यू कम से कम, तो यहाँ कर लो बेटा 5.5 बाई 20 प्लस 0, ठीक है बच्चा। और अगर तुम्हें चाहिए आई मिनिमम, मिनिमम करना है बेटा रेजिस्टेंस, है ना, तो मिनिमम रेजिस्टेंस के मिनिमम करंट के लिए रेजिस्टेंस मैक्सिमम, है ना बच्चा, मिनिमम करंट के लिए रेजिस्टेंस मैक्सिमम करो, ठीक है। तो रेजिस्टेंस मैक्सिमम करोगे क्या हो जाएगा, 5.5 बाई 20 प्लस 30 मैक्सिमम वैल्यू इसकी, ठीक है। आगे चलो, आगे देखो बच्चा, क्वेश्चन नंबर 19, 19 में कहता है an ammeter and a voltmeter are joined in series to a cell. The readings are A and B respectively. If the resistance is now joined in parallel with the voltmeter, कहता है बेटा एक आमीटर और वोल्ट मीटर को सीरीज में जोड़ दो, एक बेटा आमीटर को और वोल्ट मीटर को सीरीज में जोड़ दो, ठीक है बेटा, किसी सेल के साथ, किसी सेल के साथ, है ना बेटा। तो मान लिया करंट I flow किया बच्चा, है ना, तो इसका रीडिंग जो है वो है ए और इसका रीडिंग हमारा है बेटा बी, ठीक है। अब कहता है if resistance is now joined in parallel with the voltmeter, कहता है बच्चा अब अगर इसमें एक रेजिस्टेंस जोड़ दिया जाए बच्चा, ये रेजिस्टेंस जोड़ दो पैरेलल में, है ना बेटा। तो देखो बच्चों, जब रेजिस्टेंस लगाते हो बेटा पैरेलल में तो इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस की वैल्यू घट जाती है, इसका मतलब सर्किट का इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस घट गया बच्चा, तो इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस घट जाएगा तो करंट बढ़ जाएगा, इसका मतलब इसका करंट जो होगा बेटा ये अब I dash flow करेगा और I dash हमारा बेटा आई से बड़ा है, है ना, इसका मतलब आमीटर की रीडिंग इंक्रीज कर जाएगी, आमीटर की रीडिंग इंक्रीज कर जाएगी। आगे सुनना ध्यान से, देख बेटा इसका पोटेंशियल अगर 50 वोल्ट है तो ये 20 वोल्ट या 30 वोल्ट ऐसे बोलोगे ना। अगर ये 50 वोल्ट है तो ये 10 और 40 ऐसा बोलोगे ना। अब सोचो अगर इसका वोल्टेज प्लस इसका वोल्टेज देखें बेटा तो इसका वोल्टेज आना चाहिए बच्चा, है ना। अब कहोगे देखो इसमें जब करंट हमारा बढ़ गया तो इसका पोटेंशियल डिफरेंस बढ़ गया बच्चा, क्योंकि करंट ज्यादा हो गया तो पोटेंशियल डिफरेंस का बढ़ गया तो इसका वोल्टेज घट जाएगा, इसका मतलब V की वैल्यू घट जाएगी। ठीक है बच्चा, आगे चलो 20 नंबर देखो बेटा, 20 नंबर में क्वेश्चन नंबर 20, 20 नंबर कहता है बेटा an ammeter and a voltmeter are connected in series to a battery of EMF 6 volt. कहता है बेटा एक आमीटर और एक वोल्ट मीटर को सीरीज में एक बैटरी से जोड़ दो। अब लिखता है बेटा 6 वोल्ट की बैटरी है। When a certain, when a certain resistance is connected in parallel with the voltmeter, अब वोल्ट मीटर में एक रेजिस्टेंस जोड़ दो पैरेलल में, ठीक है बच्चा, ये अभी भी 6 वोल्ट का है। The reading of the voltmeter decreases 2 times, मतलब अगर इसका पर रीडिंग V था बेटा तो इसका रीडिंग हो गया V by two, whereas, whereas reading of the ammeter increases the same number of times. जबकि इसमें करंट अगर I था बेटा तो इसमें करंट हो गया 2I। ठीक है, find the voltmeter reading after the connection of resistance. तो तुमको V by two की वैल्यू निकालनी है, है ना बेटा। तो देखिए इसके लिए क्या लिखेगा, इसका पोटेंशियल डिफरेंस कितना बेटा, I into resistance of ammeter plus इसका voltage V should be equal to 6, equation number 1। ठीक है बच्चा, है ना। अब यहाँ क्या लिखोगे, यहाँ लिखोगे बेटा two I into R A plus इसका voltage V by two should be equal to 6, equation number 2, है ना बेटा। दो वेरिएबल दो इक्वेशन, दो वेरिएबल कौन से, तो एक वेरिएबल ये, एक वेरिएबल ये, एक ये वेरिएबल, एक ये वेरिएबल, है ना बेटा। दो वेरिएबल है ना बेटा, और दो अननोन, सॉल्व करो। ठीक, इक्कीस से पच्चीस, चौदह चौदह चौदह, इतनी बार डाउट चौदह नंबर है यार। चौदह नंबर क्वेश्चन इतनी बार डाउट हो गया। चौदह नंबर एक ही सवाल है बेटा, उसको तुम बीस बार लिख दिया कम से कम। देखो फोर्टीन नंबर कहता है बेटा, in the circuit shown reading of ammeter and voltmeter are four ampere and twenty volt. देख बच्चा, एक आमीटर और बेटा ये रेजिस्टेंस आर और ये हमारा वोल्ट मीटर है ना बच्चा। अब कहता है बेटा आमीटर में करंट पास किया चार एम्पियर, इसमें पास किया चार एम्पियर और इसका रीडिंग है बेटा बीस वोल्ट है ना। तो देखो बच्चा, चार एम्पियर करंट यहाँ जाएगा तो इसमें करंट एक्स मान लो, तो इसमें करंट फोर माइनस एक्स है ना बच्चा। तो क्या लिखोगे, four minus x into resistance R should be equal twenty, क्योंकि दोनों का पोटेंशियल डिफरेंस सेम ही होगा बच्चा, है ना। इसका मतलब R is equal to twenty by four minus x. बेटा कुछ भी आएगा तो ये पांच ओम से बड़ा ही ना आएगा बच्चा, ठीक है। ट्वेंटी के बाद twenty four, twenty three, twenty one, twenty one देखो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन देखो बेटा, a galvanometer has resistance hundred ohm. Galvanometer का बेटा रेजिस्टेंस है हंड्रेड ओम और requires a current of hundred micro ampere. ये हो गया बेटा आईजी, ये बेटा hundred micro ampere. For full scale deflection a resistance point one ohm is connected to parallel to make it an ammeter. Shunt लगाया बेटा, शंट लगाया जीरो पॉइंट वन ओम का, ठीक है। The smallest current required in the circuit to produce full scale deflection is, है ना बेटा। इसका मतलब कहता है कितना करंट पास करना चाहिए, मतलब आमीटर बनाया तो आई निकालना है, सीधे लगाना फॉर्मूला बेटा, I S I equal to G plus S by S into I G, I निकाल लो, ठीक है। ये फॉर्मूला है ना बेटा गैल्वेनोमीटर से आमीटर बनाने के लिए। बाईस नंबर चाहिए, देखो ये बाईस नंबर में, बाईस नंबर में पोस्ट ऑफिस बॉक्स पढ़े थे ना, पोस्ट ऑफिस बॉक्स पढ़े थे ना, कुछ नहीं बोला गया मतलब यस। हाँ ठीक है बच्चा, देख फिर बाईस नंबर में, बाईस नंबर में कहता है बेटा between which point should the terminal of unknown resistance be connected in post office box arrangement to get its value. अरे बच्चा देखो, post office box Wheatstone bridge पे ही काम करता है ना रे, बोलो। ठीक है, ये है P, ये है Q, ये है R और ये है X। X हमारा है अननोन रेजिस्टेंस। ठीक है, पोस्ट ऑफिस बॉक्स का अरेंजमेंट, पोस्ट बॉक्स ये होता है बेटा पोस्ट ऑफिस बॉक्स का अरेंजमेंट के लिए। यहां से ये हो गया P, इधर हो गया ये Q, ये पूरा होता है बेटा R, यहां से लेकर के यहां तक ये पूरा होता है R, है ना बेटा। कैसे जोड़ते हैं इसमें हो तो कहते हो P और Q को जोड़ दिया बाहर के बैटरी से, तो यहां से जोड़ते हैं बेटा इसको बैटरी से, है ना। यहां लगाते हैं क्या बेटा हम लोग सेल, तो अननोन रेजिस्टेंस X कहाँ लगा है देखो, तो कहोगे बैटरी के इस पॉइंट से, बैटरी के इस पॉइंट से कहाँ तक, अननोन रेजिस्टेंस के पॉइंट तक, मतलब यहां से लेकर के बेटा है ना, यहां से लेकर के यहां तक। ठीक है, इसका मतलब ए से लेकर डी तक बच्चा। क्वेश्चन नंबर आगे बोलो, 24 देखना है ना। पोस्ट ऑफिस बॉक्स का कॉन्सेप्ट बताने में लगभग जाता है बेटा एक क्लास, है ना। 24 देखो, 24 नंबर क्वेश्चन, 23 भी चाहिए, 23 चाहिए। देख बच्चा, let V and I be the reading of voltmeter and the ammeter reading respectively. तो कहता है बेटा R V R A be their corresponding resistances. तो क्या होगा देख तो रे, एक रेजिस्टेंस आर है ना बच्चा, ये हमारा वोल्ट मीटर, ये हो गया बेटा आर वी, और ये हमारा है आमीटर, ये है आर ए। ठीक, इसमें से करंट पास किया बेटा आई, है ना, उसमें से करंट पास किया आई। ठीक है, और इसका रीडिंग है बेटा वी। ठीक, तो क्या लिखोगे, इसका रीडिंग अगर वी है बेटा तो इसमें करंट कितना आना चाहिए, V upon are we, और इसमें कितना करंट जाना चाहिए तो V upon are. ये दोनों करंट ऐड होगा तो ये करंट बनेगा। तो इसका मतलब I equal to, I equal to V upon R V plus V upon R. Solve कर लो, ट्वेंटी फाइव और ट्वेंटी सिक्स। ट्वेंटी फाइव देखो, ट्वेंटी फोर भी किसी ने पूछा था बेटा, तो देखो रे ट्वेंटी फोर में क्या करना देखो बेटा, एक साइकिल ने पूछा है, एक साइकिल का मतलब हुआ जीरो से लेकर के जीरो पॉइंट टू सेकेंड, समझा? तो क्या करो पहले तुम जीरो से पॉइंट वन सेकेंड आओ, फिर पॉइंट वन से पॉइंट टू सेकेंड आओ, ठीक है बच्चा, है ना? तो जीरो से पॉइंट वन के लिए वोल्टेज तुमको पता है, वोल्टेज है बेटा चार वोल्ट, जीरो से पॉइंट टू इसका वोल्टेज है माइनस टू वोल्ट, ठीक है बच्चा। रेजिस्टेंस पता है तुमको, रेजिस्टेंस दिया है बेटा टेन ओम, तो इसमें निकालो power V square by R, यहाँ निकालो power V square by R, ठीक है बेटा। Heat H one equal to power into time, इसका हीट एच टू, ये है पावर इनटू टाइम, ठीक है बच्चा। तो सवाल पूछा गया था कि एवरेज पावर कितना होगा, तो टोटल हीट कितना हो जाएगा, टोटल हीट हो गया तुम्हारा H one plus H two. बोलो बच्चा, total heat average power, total heat by total time, by total time कितना है जीरो पॉइंट टू सेकेंड, ठीक है बच्चा। ट्वेंटी फाइव देखो, पच्चीस नंबर क्वेश्चन देख बेटा, क्वेश्चन नंबर पच्चीस, पच्चीस कहता है बेटा two cells each of EMF E, internal resistance R1 R2 are connected in series with an external resistance R. The potential difference between the terminals of first cell will be zero when R is equal to, देख बच्चा कहता है दो सेल मान ले, EMF E, ये भी EMF E, internal resistance R1, internal resistance R2, इसको जोड़ दिया बेटा एक्सटर्नल रेजिस्टेंस कैपिटल आर से, है ना बेटा। कहता है पोटेंशियल डिफरेंस पहले वाले सेल का जीरो होगा, ठीक है बच्चा। तो देखो इस वाले में करंट कितना होना चाहिए, तो कहेंगे करंट होना चाहिए बेटा two E divide by two E divide by R plus R one plus R two ना बच्चा, बोलो यही होना चाहिए। लेकिन कहा गया इस वाले का पोटेंशियल डिफरेंस जीरो है, B one equal to zero, इसका मतलब E minus I R one equal to zero, तो E is equal to I R one, इसको यहाँ से पुट करो और सॉल्व करो, ठीक है।
अब देखो आगे 26 नंबर, 26 नंबर कहता है बेटा in the post office box circuit 10 ohm plug is taken on arm AB and 100 ohm in arm BC। देख बेटा, एक में एक्टिवेट किया 10 ओम और एक में एक्टिवेट किया बेटा 100 ओम, तो एक में 10 और एक में 100। अबे ढक्कन दोनों डिस्चार्ज हो रहा है, प्लस क्यों होगा बच्चा? चार्ज हो रहा है ना, चार्ज होगा तब ना करोगे प्लस। देखो बच्चा कहता है एक में 10 और एक में 100। 26 नंबर देखो बेटा, इधर 10 और इधर 100 बेटा, इसका मतलब रेशियो हो गया वन इज टू टेन का, ठीक है। अब कहता है बेटा अननोन को रखा बेटा आइस चैम्बर में और 600 ohm required in AD for zero deflection galvanometer. तो देख बेटा अगर यहाँ तुम रखते हो 600 ओम, इसका मतलब एक्स कितना होना चाहिए सोचो। सोचो बेटा एडी में कहता है देखो 10 ए बी हमारा, ए बी में 10 ओम और बीसी में रखा बेटा 100 ओम और इधर है 600 ओम, तो 10 गुना करो तो कितना हो गया 6000 ओम आइस चैम्बर में। इसका मतलब बेटा 0 डिग्री सेंटीग्रेड है ना। अब कहता है बेटा अब 100 डिग्री सेंटीग्रेड पे कर दिया तो फिर हमारा आर्म एडी में 630 ओम चाहिए, तो ये 630 ओम रखा, रेशियो 10 का है बेटा, तो इसका मतलब ये हो गया 6030, बोलो नहीं, ये हो गया बेटा 6300 ओम एट 100 डिग्री सेंटीग्रेड। तो कहता है टेम्परेचर कोफिशिएंट क्या होगा, ठीक है बेटा, तो क्या हो जाएगा आर एट टी बराबर R zero one plus alpha T, R T हो गया बेटा 6300, ये हो गया 6000, अल्फा इंटू 100, निकाल लो अल्फा, ठीक है बच्चा। पार्ट 3 में आओ, पार्ट 3 का फर्स्ट सेकेंड, 1 से 5 पार्ट 3 में। अरे मत लिख बेटा, क्या बेकार लिख रहा है। क्वेश्चन नंबर 1 दो, क्वेश्चन नंबर 1 में देख बेटा, फर्स्ट क्वेश्चन कहता है एक continuous beam of electron emitted by a heating filament are accelerated in free space by electric field as shown in the figure. देख बच्चा, एक फिलामेंट को गर्म किया जाए तो यहाँ पे इलेक्ट्रॉन आके जमा हो जाएगा बच्चा, ठीक है। और जब तुम ऐसे इलेक्ट्रिक फील्ड लगाओगे तो इस इलेक्ट्रॉन पे ऐसे फोर्स लगेगा E इंटू ई, ठीक है। और इस फोर्स लगने से सारे इलेक्ट्रॉन यहाँ से आगे बढ़ेंगे, समझा बेटा। अब कहता है two stops at the left ensure that electron beam has a uniform cross section area. जो बीम यहाँ से गुजरेगा उसके लिए ऐसा बना दिया गया दो स्टॉप्स, ताकि दोनों का बेटा एरिया हमारा कांस्टेंट रहे, ताकि एरिया हमारा कांस्टेंट रहे, ठीक है। पहला ऑप्शन देखो, linear momentum of the electron increases from A to B. तो देख बेटा, अगर ऐसा फोर्स लगता गया तो स्पीड बढ़ेगी ना, और जब स्पीड बढ़ेगी बच्चा, इसका मतलब इसका मोमेंटम भी बढ़ेगा। ए सही। बी देखो, electric current is from right to left. Electric current बेटा और इलेक्ट्रिक फील्ड सेम डायरेक्शन में होता है बच्चा, इसका मतलब बी वाला ऑप्शन भी सही है। सी वाला, magnitude of current is same at A and B. कहता है बेटा ए और बी दोनों पॉइंट पे करंट की वैल्यू सेम होगी। सोचना बेटा, एक सेकेंड में जितना इलेक्ट्रॉन यहाँ से निकलेगा उतना ही इलेक्ट्रॉन यहाँ से पास करेगा, उतना ही इलेक्ट्रॉन यहाँ से पास करेगा ना। जब यहाँ से आया बेटा दस इलेक्ट्रॉन, तो दस यहाँ से भी पास करेगा, दस यहाँ से भी पास करेगा, ना कम हो सकता है ना ज्यादा हो सकता है। इसका मतलब करंट वाकई सेम होगा बच्चा, तो सी वाला ऑप्शन भी सही है, ठीक है, है ना बेटा। अभी I equal to N A E B D इस्तेमाल नहीं करना, क्योंकि I equal to N A E B D सिर्फ कंडक्टर में होता है इस्तेमाल, और ये तो हवा में मूव कर रहा है इलेक्ट्रॉन सेम डायरेक्शन में। डी देखो, current density is same at A and B, है ना बेटा। तो current equal to I by area, area हमारा सेम बेटा, और आई भी हमारा सेम है तो करंट डेंसिटी भी सेम, ठीक है। पाँच नंबर तक और कोई डाउट? अरे कौन बकवास लगा है भाई, कहाँ तक पढ़ाया, कहाँ तक पढ़ाया, निकालने दो इसको ग्रुप से, डिस्टर्ब कर रहा है ये बच्चा। चल देखो क्वेश्चन नंबर फाइव, फाइव नहीं टू पूछा गया, टू देखो question number two, question number two देख बच्चा। क्वेश्चन नंबर टू कहता है।
Current passes through a wire of non uniform cross section, which of the following quantities are independent of the cross section? है ना बेटा, कौन सी चीज है जिसको एरिया से कोई मतलब नहीं? तो देख बेटा, अगर कोई नो यूनिफॉर्म वायर है बेटा, तो चाहे जैसा भी वायर हो, अगर एक एम्पियर करंट यहाँ फ्लो किया तो बेटा हर जगह करंट एक ही ना एम्पियर फ्लो करेगा बच्चा, है ना। पाइप हमारा कहीं पतला कहीं मोटा हो, उससे क्या फर्क पड़ता है, जितना पानी इंटर करेगा की तरफ से दूसरे तरफ से उतना ही पानी निकलेगा ना बच्चा। Rate of flow of charge same रहेगा ना, तो हमारा करंट हर जगह सेम रहेगा बच्चा, ठीक है। इसका मतलब ऑप्शन नंबर ए हमारा सेम सही है। ड्रिफ्ट स्पीड बी वाले के लिए, बी वाले के लिए बेटा आई बराबर N A E V D, V D equal to I by N A E. देखो बेटा एरिया पे डिपेंड कर रहा है ना ये, तो ये गलत हो गया। सी देखो, सी कहता है करंट डेंसिटी, तो बेटा करंट डेंसिटी क्या होता है, I by area. Current density बेटा आई बाई एरिया, इसका मतलब एरिया पे डिपेंड कर रहा है, तो ये भी गलत। डी देख बच्चा, डी है फ्री इलेक्ट्रॉन डेंसिटी, तो फ्री इलेक्ट्रॉन डेंसिटी मतलब एन, तो बेटा एन तो प्रॉपर्टी ऑफ मटेरियल है, तो यूनिफॉर्म हो चाहे नो यूनिफॉर्म हो, वो सब जगह सेम ही रहेगा बच्चा। पाँच नंबर तक और कोई? ओके ओके कर दूँगा, कर दूँगा, ठीक है, चला के बढ़। थ्री का डी में डाउट है, देखो थ्री में, क्वेश्चन नंबर थ्री में देख बच्चा, तीन नंबर का था क्या है, when no current pass through a conductor, अगर कोई कंडक्टर से करंट पास ना हो, पहला the free electron do not move, गलत ना बेटा, टेम्परेचर के वजह से भी तो इलेक्ट्रॉन मूव करता है ना, ड्रिफ्ट स्पीड आता है ना बच्चा, ठीक है। बी देखो, the average speed of free electron over a large period of time is zero. Average speed बेटा, इलेक्ट्रॉन तो लगातार मूव करता है ना बेटा, इलेक्ट्रॉन अगर मूव कर रहा है इसका मतलब एवरेज स्पीड कभी जीरो नहीं हो सकता, है ना बच्चा। Distance travelled by time. C, average velocity of free electron over a large period of time is zero, क्योंकि बेटा पोटेंशियल डिफरेंस लगाया नहीं तो करंट आया नहीं चाहिए, करंट अगर नहीं आना चाहिए इसका मतलब, इसका मतलब average velocity in time interval zero होना चाहिए ना बच्चा।
The average of velocity of all the free electron at any instant is zero, है ना बच्चा? एक सेकंड में जितने इलेक्ट्रॉन दाईं तरफ जा रहे होंगे, एक सेकंड में उतने ही इलेक्ट्रॉन बाईं तरफ आएंगे, है ना? क्योंकि अगर नहीं आए तो रिजल्टेंट करंट हो जाएगा, जो कि संभव नहीं है, क्योंकि पोटेंशियल डिफरेंस लगाया नहीं। तो डी वाला आंसर भी सही है। और बोलो बेटा, अब मत ही बोलो, टाइम खत्म हो गया। चलो तो अगली बार में बेटा क्या करना, एक्सरसाइज टू का पार्ट थ्री और एक्सरसाइज थ्री का पार्ट वन ये करके आना, ठीक है बच्चा? ये वाला काम करके आने इस क्लास में, ठीक है बच्चा, है ना? और कुछ होमवर्क हीट ट्रांसफर में कहां तक हुआ है? आदि, आदि बोल तो हीट ट्रांसफर में हुआ है कुछ डिस्कस? कुछ भी नहीं हुआ डिस्कस? अरे बोल तो।
क्लास नहीं किया था सर।
तो तुम क्लास नहीं किया। हर्षदा, देवेश जैन,
सेक्शन एबीसी हो गया और मैच द कॉलम का पहला हो गया।
अच्छा सेक्शन ए बी सी हो चुका है हीट ट्रांसफर में,
और मैच द कॉलम का पहला।
मैथ्स दो कलम का पहला हुआ है, ओके।
यस सर।
तो चलो हीट ट्रांसफर का एक्सरसाइज टू का पार्ट वन करो तो, ठीक है।
सर करंट में टू पार्ट टू बचा हुआ है।
टू पार्ट टू बचा है, हाँ बिल्कुल बचा है, दोनों मिक्स करे काम कर लो, क्योंकि हीट ट्रांसफर के भी सवाल आएंगे ना बच्चा।
करंट में। ओके सर। ठीक है सर।
हम्म, चलो अभी के लिए बाय।